अम्रित भारत यानि युवाओं का भारत और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने युवाओं की आकांगशाओं को साकार करने का एक और विजन दिया है विजन 2047 यानि विकसित भारत का संकल्प जिसे पूरा करने के लिए देश के सभी युवाओं को आपस में जोडने की ज़रूरत थी युवाओं को चाहिए एक ऐसा प्लैटफॉर्म जहां वे एक दूसरे से और अनुभवी लोगों से जुर सके इस प्लैटफॉर्म के माध्यम से युवाओं भाग ले सकते हैं ऐसे प्रोग्राम्स में जिसमें उनकी रुची हो जिसके द्वारा उन्हें व्याभारिक अनुभव प्राप्थ हो सके जिसके द्वारा वे खुद अपने पसंद के विशे में प्रोग्राम का आयोजन भी कर सकते हैं इससे निर्माण हो सकता है एक विलक्षन युवा नेटवर्क का इस सपने को साकार करने के लिए शुरू किया गया है mybharat.gov.in portal ये एक ऐसा पोटल है जिसमें होगा तेज तर्रार, दुनिया का सबसे तेज संचार, नए डिजिटल टूल और अत्याधुनिक तकनीक mybharat digital platform होने के साथ साथ देश भर के जिलों में जमीनी तंत्र से भी जुड़ा होगा यानि कि भारत के युवाओं को दोनों ही माधिमों से फाइदा होगा मैं 18-25 वर्ष के उर्जा और संकल्ब से भरे हमारी यश्यस भी युवाओं से बात करना चाहता मैं इने न्यू इंडिया यूथ मानता न्यू इंडिया यूथ का मतलब होता है उमंग, उत्सा और उर्जा मेरा विश्वास है कि हमारे इन उर्जावान युवाओं के कौशर और ताकत से ही हमारा न्यू इंडिया का सपना सच होगा ये भारत की जोशीली युवा आबादी को जोड सकता है, उनके सामर्थे को निखा सकता है युवाओं में होगा नेत्रित्व विकास, तो एक दूसरे से सीधे संपर्क स्थापित कर तक्नीकी शिक्षन, नेत्रित्व कौशल, स्थानिय विवसाय और अनुभव में होगी प्रकती जहां होगी सरकार, उद्योग और स्थानिय निकाय के साथ निरंतर भागीदारी सरकार और जनता की बीचो सीधा संपर्क, एक बेहतर दो तरफा संचार का माध्यम, यही तो है एक विकसित भारत की परिकल्पना, जिसे साकार कर रहे हैं प्रधान मंत्री जी मेरा युबा भारत, समर्थ युबा, सशक्त भारत